दिल्ली वधासबा चुनाव में भाजपा को पिछले चुनाव की तरह इस बार भी करारी हार जेलनी पड़ी और आम आदमी पाटी एक बार फिर सत्ता में लोटी है वही चुनाव प्रचार में पूरी ताकत जोग देने के बाद भी भाजपा दहाई के आकड़े तक नहीं पह प्रचार में कोई मुख्यमंत्री का चहरा होना नहीं रहा है जबकि आम आदमी पाटी के पास अरविंद केजरीवाल के तौर पर मजबूत चहरा था चुनाव प्रचार के दुरान सीम केजरीवाल ने भी भाजपा पर सीम चैकर को लेकर सवाल दागे थे साधी उन्होंने अमित्र शाह को भी बहस की खुली चुनावती दे डाली थी ऐसे में भाजपा की हार का ये भी मुख्य कारण माना जा रहा है भाजपा के लिए सबसे बड़ी चुनावती मजबूत इस्थानी नेता नहोना भी माना जा रहा है भाजपा ने प्रचार के लिए अलग-अलग राज्यों के मुख्य मंत्रियों को सांसदों को उता रहा लेकिन इन में से कोई भी नीता जनता के साथ सीधे तोर पर जुड़ने में असफल रहा पूरे प्रचार के दरान राश्ट्री नितरत्व का दबदबा ही निजर आया साथ ही स्थानी नेताओं की भूमी का भी कमजोर रही भाजपा पूरे चुनाव प्रचार के दरान केजरिवा सरकार के मुफ्त भिजली पानी योजना का तोड़ नहीं निकाल पाई जबकि आप पार्टी ने मुफ्त भिज्रीपानी के जरिए जन्ता में पार्टी के प्रती विश्वास कायम किया बीजेपी ने अपने घोशना पत्र में दो रुपे किलो आटा देने का वादा किया लेकिन ये भी वोटरों को लुभा नहीं पाया बीजेपी द्वारा किया गया भाजपा का अक्रामक और नकारात्मक प्रचार उस पर ही भारी बढ़ा भाजपा के शिर्ष नेतरत विसलेकर दिल्ली के नेताओं ने केजरिवाल को चुनाओ प्रचार में जम कर गोसा और कई तीके हमले भी किये गए इतना ही नहीं केजरिवाल को आतंकवादी भी बोला गया नहीं दूसरी और केजरिवाल ने नारोगों का खुल कर सामना किया ऐसे में भाजपा का नकारात्मक प्रचार उस पर ही भारी पड़ा चुनाओ प्रचार के दरान भाजपा नेताओं ने जम कर उकसानी वाली राजनीती की बीजेपी के अनुराग ठाकुर और कपल मिश्रा जैसे नेताओं ने भड़काओ बयानों से आम आडमी पार्टी को फायदा पहुंचाया इतना ही नहीं भाजपा की शिर्ष नीता कई बार भाषा की मर्यादा लांगती भी नज़र आए जिसे जहता में गलत संदेश गया बीजेपी ने शाहिन बाग को भी चुनाओ प्रचार में हिस्सा बनाया लेकिन इसका भी फायदा भाजपा को नहीं मिल सका subscribe our channel and press the bell icon for more updates